इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. इसे भोजन के साथ देना बहतर होता है क्योंकि इससे अवशोशन बढ़ता है और पेट में गरबड़ी होने का खत्रा कम होता है. डॉक्टर इसे दिन में दो से तीन बार देने की सलाह दे सकता है. दवा की खुराक इंफेक्शन के प्रकार, उसकी गंभीरता और बच्चे की उम्र और शरीर के वजन पर निर्भर करती है. इसलिए दी गई खुराक को तै समय पर और बताई गई सलाह के अनुसार ही लें. यदि आपका बच्चा दवा के सेवन के 30 मिंटों के भीतर उल्टी कर देता है, तो बच्चे को पहले शांत होने दे और फिर उसे वही खुराक दें. अगर अगली खुराक का समय हो गया है तो डबल डोज ना लें. रोल इकलाव सीवी ड्राय सिर्प के कारण उल्टी, डायरिया, यानि की दस्त, मिचली आना, पेट में दर्द और अलजी हो सकते हैं. ये साइड इफेक्ट अपने आप कम हो जाने चाहिए. लेकिन यद ये प्रभाव बने रहते हैं और आपके बच्चे को परेशान करते हैं, तो देर किये बिना अपने बच्चे के डॉक्टर से परमर्श करें. अलजी, दिल की समस्या, बलड डिसॉडर, जन दोश, वायुमार्ग में रुकावट, फेफड़े की खराब, गेस्ट्रो इंटेस बनाने में मदद करेगी. विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद. अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें, और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके, नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें, और आल नोटिफिकेशन को क करें, धन्यवाद.